Hey guys, welcome back to the channel. Hope करता हूँ कि आप लोग काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होंगे। सो गाइस, कल मैंने आप लोगों के साथ 2022 Mahindra Scorpio के वेरिएंट की लिस्ट शेयर की थी सबसे पहले, जिसके अंदर मैंने आप लोगों को बताया था कि कौन-कौन से इसके अंदर वेरिएंट्स आने वाले हैं। मैंने आप लोगों को बताया था Z two, Z four, Z six, Z eight and Z eight L, total five variants बताए थे। बट मैंने आप लोगों को ये नहीं बताया था कि ये कौन से, अ, सीटिंग ऑप्शन के साथ और कौन से टू व्हील ड्राइव और कौन सा वेरिएंट फोर व्हील ड्राइव के साथ आने वाला है। बट आज इस वीडियो के अंदर मैं आप, आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ Mahindra Scorpio के confirm variants with seating option और कौन सा आपको किस इंजन ऑप्शन और कौन सा आपको two wheel drive and four wheel drive के साथ देखने के लिए मिल जाएगा। सो गाइस, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि ऐसे अपकमिंग अपडेट्स आप लोगों से मिस ना हो। अगर बात करें Mahindra Scorpio 2022 की, तो आपको इसके अंदर टोटल 36 वेरिएंट्स देखने के लिए मिल जाएंगे। और अगर हम करंट जनरेशन के भी वेरिएंट्स को ऐड ऑन करें तो टोटल आपको अब 40 वेरिएंट्स देखने के लिए मिल जाएंगे। जो Mahindra Scorpio है जो अभी करंट जनरेशन में चल रहे हैं उसका नाम हो जाएगा क्लासिक, जिसके 4 वेरिएंट्स आपको देखने के लिए मिलेंगे। अब बात करते हैं कि Scorpion, अ, 2022 के साथ आपको कौन-कौन से वेरिएंट्स मिलने वाले हैं। सबसे पहले बात करेंगे इसके पेट्रोल वेरिएंट्स की। तो यहाँ पर आपको मैं लिस्ट शेयर कर रहा हूँ जिसका क्रेडिट जाता है रशलेन डॉट कॉम को। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक तरफ है मैनुअल वेरिएंट की लिस्ट और एक तरफ है ऑटोमेटिक वेरिएंट की लिस्ट। Z2 जो कि बेस वेरिएंट रहने वाला है, यहाँ पर आपको 7 सीट लेआउट के साथ अवेलेबल मिलेगा। कहीं पर भी आपको स्कॉ-, Scorpio में 5 सीट का जो ऑप्शन है वो नहीं मिल रहा है। ये काफ़ी अच्छा अपडेट है महिंद्रा की तरफ से। Z2 variant के अंदर आपको 2 व्हील ड्राइव, अ, 7 सीट का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा, बट यहाँ पर आपको कोई भी ऑटोमेटिक वेरिएंट देखने के लिए नहीं मिलेगा। Z4 से आपको 2 व्हील ड्राइव 7 सीट लेआउट और ये आपको ऑटोमेटिक में भी मिल जाएगा। Z6 भी आपको 7 सीट के साथ मिल रहा है। Z8 जो है वो भी आपको 7 सीट के साथ मिल रहा है एंड Z8 आपको 6 सीट के ऑप्शन के साथ भी मिल रहा है। सो ये सारे वेरिएंट्स आपको ऑटोमेटिक के अंदर भी अवेलेबल मिल रहे हैं। वहीं Z8L and Z8L आपको ऑटोमेटिक के अंदर भी अवेलेबल मिल रहा है। बट एक बात मैं आप लोगों को बता दूं कि जो अगर आपको 4 व्हील ड्राइव चाहिए तो वो वेरिएंट आपको, अ, पेट्रोल ऑप्शन के साथ नहीं मिलेगा, same like X U V seven W. अब बात करते हैं इसके डीजल वेरिएंट्स की, जहां पर आपको जो Z2 है वो मैनुअल वेरिएंट के साथ अवेलेबल मिलेगा। डीजल के अंदर 7 सीट लेआउट के साथ, यहाँ पर भी आपको कोई भी ऑटोमेटिक का प्रोविजन नहीं मिलता है। वहीं Z4, Z6, Z8 and Z8L आपको जो है वो 7 सीट और 6 सीट का जो कॉन्फ़िगरेशन है वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। और साथ ही जो ऑटोमेटिक वेरिएंट्स है वो भी आपको यहाँ पर अवेलेबल दिए जा रहे हैं। अब बात करते हैं इसके 4 व्हील ड्राइव की, जिसके बारे में आप लोग काफ़ी ज़्यादा पूछते हैं। सो 4 व्हील ड्राइव आपको Z4, Z6, Z8 और Z8L के साथ अवेलेबल मिलने वाला है डीजल के साथ। बट जो Z8 है उसके अंदर आपको सिक्स सीट और सेवन सीट कॉन्फ़िगरेशन मिल जाएगी फोर व्हील ड्राइव के साथ एंड विद डीजल वेरिएंट। साथ ही आपको जो ऑटोमेटिक है वो भी अवेलेबल दिया जा रहा है फोर व्हील ड्राइव के अंदर, बट ये आपको Z8 के अंदर और Z8L के साथ अवेलेबल मिलेगा। सीटिंग कॉन्फ़िगरेशन आपको सेवन सीट और सिक्स सीट भी अवेलेबल मिलने वाली है। सो ओवरऑल आपको 36 वेरिएंट्स मिल रहे हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा हैं। सो, अब बात करते हैं इसके कुछ क्लासिक वेरिएंट्स की जो कि अभी करंट जनरेशन के अंदर स्कॉर्पियो है, उसके कौन-कौन से आपको वेरिएंट्स देखने के लिए मिलेंगे वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। यहाँ पर अब आपको मिलेगा S three plus seven seat के साथ, S three plus nine seat के साथ, एस इलेवन सेवन सीट के साथ and S eleven nine seat configuration के साथ आपको अवेलेबल मिलने वाला है। सो गाइस ये थी 2022 Mahindra Scorpio के वेरिएंट्स की लिस्ट। 36 वेरिएंट्स आपको नई वाली स्कॉर्पियो के मिल रहे हैं, 4 वेरिएंट्स आपको करंट जनरेशन के लिए मिल रहे हैं। सो ओवरऑल ये हो जाते हैं 40 वेरिएंट्स जो कि काफ़ी ज़्यादा हैं। आपको ये वेरिएंट्स कैसे लगे और कोई अगर वेरिएंट आपको लगता है कि किसी कॉन्फ़िगरेशन के साथ मिस हो गया है तो वो भी आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए अपडेट के साथ। Till then take care, be safe and.